नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, आज हम महाराजा वाइट लाइन का इलेक्ट्रिक Blower Room Heater को आज रिपेयर करेंगे। तो सबसे पहले रिपेयर करने से पहले इसका जो फंक्शन है, फंक्शन को हम देख लेते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि डिमर दिया हुआ है, तो यहाँ मीन और दूसरे साइड में मैक्स लिखा हुआ है। तो ये किस चीज़ का है, जिस तरह से आप ऑटोमेटिक आयरन यूज करते हैं अपने घर में, तो कितना पर आपको आयरन हीटिंग चाहिए उसी तरह से इसमें है कि आप चाहिए कि मान कि एक घंटे में दो घंटे में जो रूम हिटर है ऑटोमेटिक ऑफ हो जाए, तो उसके लिए जो रोटरी स्विच दिया है यहाँ पर, इसको घुमाने के बाद में आपका टाइम के अनुसार यहाँ से ऑफ हो जाता है। दू-, दूसरे साइड में यहाँ देख रहे हैं हीटर का है, यहाँ अभी जो है ऑफ में है, और यहाँ जो फैन के पास करते हैं तो केवल इसका फैन जो है चलेगा, हीटर काम नहीं करेगा। इसमें 2000 वाट का ये होता है और एक बिंदु पर करेंगे तो 1000 वाट का काम करेगा, यानी कि हीटिंग जो है कम करेगा और जो फैन है आपका फैन चलता रहेगा। उसी तरह से इस नोब को घुमाएंगे, दो बिंदु पर करेंगे तो 2000 वाट का काम करेगा, फैन जो है फैन चलता ही रहेगा और यहाँ पर ऑफ हो जाता है। तो इसका फंक्शन ये है। और इसमें जो प्रॉब्लम है आपको बता देते हैं कि हीटर जो है सप्लाई देने के बाद में यहाँ से मान के चलिए हम सप्लाई यहाँ दे चुके हैं, तो क्या होता है कि 5-10 मिनट के अंतराल में ये जो रूम हिटर है ये ऑटोमेटिक ऑफ हो जाता है, कट जाता है, इसका सप्लाई जो है कट जाता है, कोई काम नहीं करता है। इसमें प्रॉब्लम यही है। तो अभी क्या है कि इसको ठीक करना है हमको, तो ठीक करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ ठीक करने के लिए आप जो रेगुलेटर देख रहे हैं, यहाँ रेगुलेटर को यहाँ पूरा फुल करने के बाद में भी क्या होता है कि इसका सप्लाई कट जाता है। पूरा फुल होने के बाद में इसका सप्लाई नहीं कटना चाहिए, लेकिन फुल करने के बाद में भी इस हीटर का सप्लाई कट जाता है, तो उसको हमको ठीक करना है। यहाँ मिन लिखा हुआ है और दूसरे साइड में मैक्स लिखा है। मिन का मतलब कि सबसे कम समय में, यानी कि एक घंटा दो घंटा के अंतराल में कट जाना चाहिए, लेकिन पूरा फुल करने के बाद में भी ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है। तो उसके लिए आगे का जो आप पैनल देख रहे हैं, इस पैनल को कहीं पेचकस की ज़रूरत नहीं है, तो इसको हाथ से ही इसको खोल देना है। यहाँ चलिए मैंने इसको खोल दिया। खोलने के बाद में आप सामने में देख रहे हैं एक थर्मोस्टेट दिया हुआ है, तो चलिए आपको दिखाते हैं। ये जो है आपका थर्मोस्टेट है। ये क्या होता है कि हीटिंग के अनुसार ये काम करता है। यहाँ नीचे की तरफ होल दिया है, तो होल के नीचे से आपका जो हवा का प्रेशर है ऊपर की तरफ आता है, तो ये हीट होता है। जो पत्ती है इसका हीट होता है। हीट होने के कारण क्या होता है कि पत्ती जो है लूज हो जाता है। लूज होने के कारण क्या होता है, इसका सप्लाई जो है ऑटोमेटिक छोड़ जाता है। अभी थोड़ा सा हीटिंग है इसलिए नीचे की तरफ देख रहे हैं, दाब रहे हैं तो नीचे की तरफ ही सट जाता है।
तो चलिए इसको थोड़ा सा हम सप्लाई देकर और निकाल कर एक बार और चेक करते हैं। तो चलिए दोस्तों, इसमें अभी सप्लाई हम दे चुके हैं। यहाँ से नोब को हम ऑन करते हैं। तो ऑन करने के बाद में देख रहे हैं फैन चल रहा है, लेकिन इसका हीटर जो है हीटर काम नहीं कर रहा है, केवल फैन चलेगा। ये अंदर का जो गैस है गैस निकलेगा। तो यहाँ से रेगुलेटर स्विच है, रेगुलेटर को स्विच को हम आधा पर कर दिए हैं। उसके बाद यहाँ से हीटर को ऑन कर दिए हैं। हीटर को ऑन करने के बाद में थोड़ा समय के लिए हम इसको हीट होने के लिए छोड़ देते हैं। जो थर्मोस्टेट है थोड़ा सा हीट हो जाए तब आपको हम समझाएंगे किस तरह से काम करता है। तब तक आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप यदि मेरे इस चैनल पर पहली बार है, वीडियो को आप पहली बार देख रहे हैं, अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया करके मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जितने भी नए इलेक्ट्रीशियन हैं उसके बारे में यदि जानकारी नहीं है तो इस वीडियो के माध्यम से वो कुछ सीख सके, तो इसलिए आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो यहाँ पर चलिए मैंने इस सप्लाई को अब निकाल कर चेक करके दिखाते हैं कि किस तरह से थर्मोस्टेट काम करता है। तो दोस्तों यहाँ से अंगुली से नीचे की तरफ करने के बाद में देख रहे हैं नीचे की तरफ ही सट जाता है और कुछ समय के लिए जब ठंडा होगा तो ऊपर भी सटेगा और नीचे भी सटेगा। अभी देख रहे हैं ऊपर की तरफ सट गया, अब ऊपर से नीचे से उठाएंगे तो नीचे सटेगा, ऊपर से दाबेंगे तो ऊपर सटेगा। देख रहे हैं ऊपर नीचे दोनों साइड में दब रहा है, देख रहे हैं अभी काम कर रहा है। जब ये ठंडा हो जाएगा तो दोनों साइड में काम कर रहा है, जब हीट होगा तो एक साइड में काम करेगा। तो ये जो है थर्मोस्टेट कुछ लूज होने के कारण ऐसा होता है। तो उसके लिए हम नया मार्केट से थर्मोस्टेट लाए हैं जो कि बहुत कम पैसे में मिलने वाला है। इसका प्राइस नहीं बता सकते इसलिए कि अलग-अलग जगह पर अलग-अलग इसका प्राइस होता है, कहीं पंद्रह, कहीं बीस, कहीं तीस रुपये के आसपास में मिल जाता है। तो इसको आप कहीं भी इलेक्ट्रिक मार्केट से आप मंगा सकते हैं और कुछ नहीं करना है। इस थर्मोस्टेट को चेंज करने के लिए क्या करना है, दो स्क्रू को ओपन करना है। तो चलिए दोनों स्क्रू को हम ओपन कर देते हैं। उसके बाद में थर्मोस्टेट कैसे लगाना है आपको बतलाते हैं हम। यहाँ देख रहे हैं होल दिया है, होल से गैस निकलता है तो थर्मोस्टेट पर पड़ता है, इसके वजह से लूज होता है पत्ती, तो ऑटोमेटिक ये ऑफ हो जाता है। तो पत्ती ध्यान देना है लगाते समय थर्मोस्टेट की पत्ती नीचे की तरफ सटना चाहिए। पत्ती जो सटा रहता है परमानेंट नीचे की तरफ सटा रहना चाहिए, इस तरह से रहना चाहिए। तो दोनों स्क्रू को कस लेना है और यहाँ पर दोनों वायर को निकालना है। तो दोनों वायर को कैसे निकालेंगे इसके लिए भी थोड़ा सा हम बतला देते हैं। यहाँ देख रहे हैं यहाँ एक चिमटा टाइप का पिन निकला रहता है, इसको दाबेंगे तो आराम से बाहर निकल जाएगा। उसी तरह से दूसरे साइड में इसको दाबना है, दाब कर और खींचना है। तो ये वायर जो है आपका आराम से बाहर निकल जाएगा। और इसको हम क्या करेंगे कि जो दाब रहे थे उसको ऊपर की तरफ करके और दोनों पिन को इस थर्मोस्टेट में लगा देना है। तो चलिए दोनों पिन को हम अच्छी तरह से इसमें लगा देते हैं और इसको स्क्रू ड्राइवर के मदद से या आपके पास टेस्टर है तो टेस्टर के मदद से इसको अच्छी तरह से बैठा देना है। और जो प्लास्टिक का नोब दिया है इस नोब को बैठा देना है अच्छी तरह से। ये नोब जो है इसलिए दिया जाता है कि वायर कहीं से अंदर से गल कर कहीं बॉडी में टच ना हो, इसके लिए ये सेफ्टी के लिए दिया जाता है कि अंदर से भी वायर टूट जाए तो उसी में रह जाएगा। तो चलिए यहाँ पर मैंने थर्मोस्टेट नया चेंज कर दिए। उसके बाद में इस पैनल को बैठा देना है। इंडिकेटर सबसे पहले हम लगा देंगे और इंडिकेटर लगाने के बाद में आगे का जो पैनल हम निकाले थे सेम उसी तरह से इसको लगाना है। तो दोस्तों देख रहे हैं पैनल को मैंने अच्छी तरह से बैठा दिए है जगह पर जिस तरह से बैठा हुआ था। अब इसमें हम सप्लाई देकर फिर एक बार और चेक कर देते हैं। और ये जो है अब आपका जो पाँच दस मिनट के अंतराल में ऑटो कट होता था, अब ऑटो कट नहीं होगा, इसलिए कि थर्मोस्टेट इसमें नया लगा चुके हैं। इसमें कोई सेटिंग करने वाला चीज़ नहीं होता है। तो दोस्तों देख रहे हैं ये बिल्कुल सही हो गया। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरा वीडियो कैसी लगी आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बतलाएंगे। और मेरा वीडियो यदि अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। तो नेक्स्ट वीडियो में हम इसी तरह से हम फिर मिलेंगे, तब तक चलते हैं दोस्तों, जय हिंद।